नमस्कार, ज्योतिष विज्ञान के खास कार्यक्रम ASTROLIVE में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ कंचन शर्मा और जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हमारे शो का मकसद होता है कि आप तक ज्योतिष विज्ञान के अनेक अनगिनत रहस्यों से समेटे हुए इस कार्यक्रम में अहम जानकारियां पहुंचा सकें। तो आज ASTROLIVE में बात होने वाली है गुप्त नवरात्रों के बारे में। जी हाँ, गुप्त नवरात्र शुरू हो चुके हैं और ऐसे में बताएंगे आपको कि गुप्त नवरात्रों का जो महत्व होता है क्या होता है, क्योंकि आज अष्टमी और कल नवमी भी है और कहा जाता है कि इन दिनों में आप कुछ ऐसी महाविद्याएं होती हैं, अगर उनको सही तरह से पालन कर लें तो आप उसमें महारत हासिल कर जाते हैं और उसका फायदा आपके जीवन में आप उठा जाते हैं। महिमा क्या होती है गुप्त नवरात्र में अष्टमी और नवमी की, ये अहम जानकारियां तो आपको मिलने ही वाली हैं, लेकिन इसके अलावा हम ये भी जानेंगे कि आखिर में वो महा उपाय क्या होगा जिसे अपनाने से संपूर्ण फल हम प्राप्त कर जाएं। तमाम अहम जानकारियां होंगी। साथ ही साथ अगर आपकी कोई भी परेशानी है, आप चाहते हैं वो दूर हो जाए, तो गुप्त नवरात्र में पूजा पाठ ध्यान के साथ साथ क्या उपाय किए जाएं ताकि तमाम परेशानियां दूर हो जाएं, सब कुछ बताएंगे आज के इस शो के द्वारा। लेकिन ईमेल भी कीजिए आप हमें, मेल आईडी हमारी नोट कर लीजिए, Samay dot astrolive at the rate Sahara dot in. चलिए मिलवाते हैं आपको देश के जाने माने ज्योतिषीय आचार्य डॉक्टर राजकुमार शास्त्री जी से। शास्त्री जी, सबसे पहले आपका स्वागत है।
जी प्रणाम।
शास्त्री जी, अक्सर हम सुनते रहे हैं कि एक होते हैं शारदीय नवरात्र, एक चैत्र नवरात्र, गुप्त नवरात्र, इनकी तो महिमा बताएं सबसे पहले।
जी।
और आज अष्टमी और नवमी भी है और कहा जाता है कि दस ऐसी महाविद्याएं हैं जो इन दिनों में हम हासिल कर जाते हैं अगर उनको सही तरीके से पालन किया जाए तो।
जी कंचन, आपने बहुत ही सुंदर बात पूछी है और यह आपका जो प्रश्न है बहुत प्रशंसनीय है, क्योंकि आपके इस प्रश्न के पीछे जगत का कल्याण छिपा हुआ है। आपने नवरात्रों की चर्चा की। नवरात्र दो प्रकार के नवरात्र होते हैं। एक नवरात्र होते हैं जिनको उदय नवरात्र कहते हैं, प्रकट नवरात्र कहते हैं, और दूसरे नवरात्र होते हैं जिनको गुप्त नवरात्र कहते हैं। प्रकट नवरात्र जो उदय नवरात्र हैं, यह आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से आरंभ होकर के और नवमी तक चलते हैं। इनको कहते हैं शारदीय नवरात्र। इसी प्रकार से चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से आरंभ होकर के रामनवमी तक चलने वाले यह वासंती नवरात्र कहलाते हैं। जो उदय नवरात्र हैं, इसमें भगवती जगदम्बा के नौ स्वरूपों का ध्यान किया जाता है और देवी के उन्हीं नव स्वरूपों का प्रतिदिन पूजन किया जाता है।
प्रथमं शैलपुत्री चा, द्वितीयं ब्रह्मचारिणी, तृतीयं चंद्रघंटेति कूष्मांडेति चतुर्थकम, पंचमं स्कंद मातेति, षष्ठम कात्यायनीति चा, सप्तमं कालरात्रीति महागौरीति चाष्टमम, नवमं सिद्धिदात्री चा नवदुर्गा प्रकीर्तिता। इसको नवदुर्गा भी कहते हैं। मार्कंडेय पुराण से 700 श्लोकों को लेकर के देवी के इन नौ स्वरूपों की ध्यान उपासना का जो पाठ निश्चित किया गया, जो सूक्त निश्चित किए गए, वह नवदुर्गा के नाम से जाने जाते हैं और उस पुस्तक का नाम है दुर्गा सप्तशती। सप्त का मतलब सात, सती मतलब सात सौ। इस प्रकार से दुर्गा सप्तशती के सात सौ मंत्रों का पाठ इसमें किया जाता है। ये बहुत शक्ति संपन्न नवरात्र कहलाते हैं। इसके अलावा इसके अतिरिक्त और भी जो दो नवरात्र होते हैं जो आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा को आरंभ होते हैं, नवमी को समाप्त होते हैं। इसी प्रकार से माघ महीने के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा को आरंभ होकर के नवमी को जिनका पारण किया जाता है, ये गुप्त नवरात्र कहलाते हैं। यह गुप्त नवरात्रों में देवी के गुप्त स्वरूप की गुप्त रूप से पूजा की जाती है। इन गुप्त नवरात्रों के से की साधना करने से इसमें दस महाविद्याओं की साधना की जाती है। वह अपने आंतरिक गुण और अपनी आंतरिक शक्ति के विकास के लिए दस महाविद्याओं की उपासना की जाती है। दस महाविद्याओं में पहली माता काली हैं, दूसरी देवी तारा हैं, फिर छिन्नमस्ता हैं, फिर त्रिपुर सुंदरी हैं, फिर भुवनेश्वरी हैं, फिर त्रिपुर भैरवी हैं, धूमावती, आठवीं देवी माता बगलामुखी हैं, फिर मातंगी हैं और सबसे अंत में जो दसवीं महाविद्या है उसका नाम कमला है।
जी।
कमला को ही महालक्ष्मी के नाम से भी जाना जाता है। तो इस प्रकार से इस गुप्त नवरात्र में वास्तविक रूप से यदि देखा जाए तो ये वामांगी होते हैं और इसमें तंत्र साधना विशेष रूप से की जाती है। दस महाविद्याओं की साधना में गुरु पादुका का पूजन होता है, गुरु, परम गुरु और परमेष्ठी गुरु। आदरणीय श्री करपात्री जी महाराज ने दस महाविद्याओं की साधना के लिए श्री विद्या रत्नाकर और बरिवश्या नाम के ग्रंथ की रचना की। ये महाशक्ति से संपन्न होते हैं। यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में ग्रह दोष होता है या जिस प्रकार से ये जो दस महाविद्याएं हैं, जिस प्रकार वास्तुशास्त्र में दस दिशाएं होती हैं, पूर्व से लेकर के पहली पूर्व दिशा है, फिर अग्नि कोण है, फिर दक्षिण है, फिर नैऋत्य कोण है, फिर पश्चिम कोण है दिशा है, उसके बाद फिर वायव्य कोण है, उसके बाद फिर उत्तर दिशा है, फिर ईशान कोण है और फिर पूर्व दिशा आ जाती है।
जी।
इस प्रकार वास्तुशास्त्र के की जो दस दिशाएँ हैं, यदि मकान में, भवन में किसी भी दिशा में कोई दोष होता है तो उन अलग अलग दस महाविद्याओं की उपासना उन अलग अलग दिशाओं में की जाती है और उससे व्यक्ति भुक्तिम मुक्तिम च विन्दति, उससे व्यक्ति भौतिक सुखों को भी प्राप्त करता है और मुक्ति को प्राप्त करता है। यदि किसी के अकारण परेशानी पैदा हो जाए या किसी व्यक्ति को शत्रु बहुत परेशान कर रहे हों, तो ऐसी स्थिति में इन दस महाविद्याओं की उपासना करने से और उस साधक को उन उपासना के प्रभाव से उन परेशानियों से निजात मिलती है। धन की वृद्धि के लिए देवी कमला की उपासना करना चाहिए। शत्रु का नाश करना है देवी काली हैं, धूमावती हैं, भगवती बगलामुखी हैं। हैं? इस प्रकार से ये दस महाविद्याएं जो हैं ये समस्त भौतिक सुखों को दे करके और अंत में मुक्ति को देने वाली होती हैं।
जी।
कुंडली के दोषों का निवारण होता है। यदि आपकी कुंडली में काल सर्प दोष है तो उसका निवारण होता है। यदि सुनफा अनफा दुर्धरा भवंती योगा क्रमेण रविरहित ही हैं, कुंडली में बहुत प्रकार के नाभस योग होते हैं, सुनफा आदि योग होते हैं, पंच महापुरुष योग होते हैं, खप्पर योग होते हैं, अनेक अनेक योग होते हैं।
हम्म। जी आचार्य जी।
इन योगों का कुंडली में बहुत महत्व होता है।
जी।
यदि किसी की कुंडली में ये योग बने हुए हैं तो वह राजयोग है, महापुरुष योग है, तो यह उसी के अनुसार व्यक्ति के जीवन को बना देते हैं।
जी। जी बिल्कुल।
जी कंचन।
शास्त्री जी, हमने बहुत कुछ ये भी सुना है कि गुप्त नवरात्रि के दौरान कई बार नकारात्मक विद्याएं भी हासिल की जाती हैं और हम चाहेंगे, क्योंकि इसका कहीं ना कहीं सामाजिक तौर पर समझना चाहें तो कहीं ना कहीं जनहित में ना होकर के ये कहीं ना कहीं अपने हित के लिए इंसान सोच रहा होता है।
जी।
हम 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 चाहेंगे कि आप समझाएं कि इसका नुकसान भी हो सकता है, लेकिन कुछ मेल्स हैं, पहले उसको शामिल कर लेते हैं शो में।
जी।
निर्भय की मेल आई है, इनका डेट ऑफ बर्थ है चार आठ उन्नीस सौ चौरानवे,
जी।
दो बजकर बीस मिनट रात्रि
दो बीस A M,
A M, Sheikhpura, Bihar.
जी।
इनका कहना है कि ये कई परीक्षाएं दे रहे हैं लेकिन सफलता इनको नहीं मिल पाती है, उपाय बताएं क्या करें।
निर्भय।
जी।
देखिए, जिस प्रकार से आपका नाम है उसी प्रकार से आपका जो जन्म है मृगशिरा नक्षत्र में हुआ है। निर्भय का मतलब होता है जिसको कोई भय नहीं रहता। आपका जन्म मिथुन लग्न में हुआ है निर्भय, और आपका जो चंद्रमा है जो आपकी राशि का निर्माण करता है वह आपके लग्न में ही बैठा हुआ है। तो इस प्रकार से आपकी जन्म लग्न और जन्म राशि दोनों ही एक ही हैं। यह आपके मनोबल को बढ़ा रही हैं और आपके अंदर बहुत मनोबल है। आपका मनो जो आत्मविश्वास है बहुत ही अच्छा है। और जिस व्यक्ति का आत्मविश्वास मजबूत होता है, उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति न कार्याणि मनोरथैः, नहीं सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगा।
उद्यम करने से कार्य की सिद्धि होती है। सोते हुए शेर के मुख में मृग कभी नहीं जाता है। तो वर्तमान समय में आपका समय बहुत ही अनुकूल चल रहा है। देखिए, बृहस्पति की महादशा आपकी चल रही है और बृहस्पति की महादशा में बुध का अंतर मार्च 2020 तक है। देखिए 2017 दिसंबर से आपका समय थोड़ा सा ठीक नहीं है और ये मार्च 2020 तक का समय आपके लिए बहुत अनुकूल दिखाई नहीं पड़ रहा है। इसके उपरांत जैसे ही आपकी बुध के बाद केतु की अंतर्दशा समाप्त होगी और शुक्र की अंतर्दशा जैसे ही आरंभ होगी, आपको सफलताएँ मिलनी आरंभ हो जाएँगी। जिस मनोकामना को लेकर के आप जो भी कार्य कर रहे हैं वह कार्य आपके सिद्ध होंगे। लेकिन आपको मैं एक जो है बात अवश्य कहना चाहूँगा, यदि कहीं आपका जो गृह प्रवेश है, यदि आपने ठीक समय पर गृह प्रवेश कर लिया है, वृष वास्तु आदि का विशेष रूप से ध्यान रखा है तो ठीक है, अन्यथा जो कुंडली में आपका योग बन रहा है वह अग्निकोण आपका दूषित है। कुंडली के आधार पर अग्निकोण में देखिए, हमारे वास्तुशास्त्र में शल्य शोध की एक प्रक्रिया है जिसमें हम भूमि का, मिट्टी का जो है परीक्षण करते हैं, उसको भूमि शोधन कहते हैं।
जी।
उसी प्रकार शल्य शोधन भी किया जाता है। तो शल्य शोधन आपको कराना चाहिए क्योंकि आपके अग्निकोण में कुछ दोष आ रहा है जो आपके घर के परिवार की उन्नति में बाधक दिखाई पड़ रहा है। कुशल किसी वास्तुविद को मिल करके अपने घर में बुला करके, और चूंकि टीवी चैनल पर तो भूमि शोधन या शल्य शोधन हो नहीं सकता है, तो आप कुशल वास्तुविद को बुला करके अपने घर का शल्य शोधन या भूमि शोधन आप अवश्य कराएं। यदि वहाँ पर कोई दोष है तो उसको जो है दूर करवाएं और आपकी घर की उन्नति आरंभ हो जाएगी।
जी।
ग्रह में, कुंडली में कहीं किस, किसी प्रकार का दोष नहीं है।
जी हाँ, कुछ और भी मेल्स हैं, इनको हम शामिल करें, लेकिन जैसा कि मेरा आपसे सवाल था, नकारात्मक शक्तियों की तरफ लोग ज़्यादा ही बढ़ जाते हैं इन दिनों में, गुप्त नवरात्रों में।
जी ठीक है।
मैं चाहूँगी कि आप एक संदेश भी ज़रूर दें और ये भी ज़रूर बताएं कि इस तरह की शक्तियों को हासिल करने से अगर वो सोचते हैं कि उनको फ़ायदा है, सामने वाले को नुकसान हो जाएगा, क्या वाकई ऐसा होता है या प्रकृति इंसाफ भी करती है फिर जा करके?
देखिए कंचन, बिल्कुल आपने ठीक बात पूछी है, लेकिन हमारी, चाहे आप गुप्त नवरात्रों की बात करें या उदय नवरात्रों की बात करें, यह ऋषियों के द्वारा दिया हुआ ज्ञान है। गुप्त नवरात्रों का जिस ऋषि ने उपदेश किया उसका वर्णन तुलसीदास जी ने रामायण में किया है।
जी।
एक चौपाई तुलसीदास जी ने लिखा है कि श्रृंगी ऋषि वशिष्ठ बुलावा, पुत्र काम हित जग करवावा।
भगति सहित मुनि आहुति दीन्ही, अप्रकटे अग्नि चरु कर लीन्ही। यह हविवाटी देहु नृप जाई, यथा योग जही भांति बनाई। श्रृंगी ऋषि ने गुप्त नवरात्रों का उपदेश एक ऐसी स्त्री को दिया जो कि अत्यंत अपने घर से, परिवार से परेशान थी और वह साधना प्रत्यक्ष रूप से कर नहीं सकती थी, क्योंकि उसके पति का आचरण, खान पान, रहन सहन, शील सब ठीक नहीं था।
जी।
आहार शुद्धो धर्म, आहार शुद्धो सत्व शुद्धि, शंकराचार्य जी ने विवेक चूड़ामणि में लिखा है, शंकर भाष्य में लिखा है, तो वह ठीक नहीं था। तो ऐसी स्थिति में उसकी परेशानी का निजात हो जाए, उस परेशानी से छुटकारा पाने के लिए श्रृंगी ऋषि ने गुप्त नवरात्र में गुप्त साधना का, देवी की उपासना का वह मंत्र जो है, वह विधि का वर्णन किया। इस प्रकार के और भी कई ऋषियों का उल्लेख जो है रामचरितमानस में की, किया है।
जी।
और ऋषि की वह वाणी होती है जो व्यक्ति के भाग्य को बदल देती है। ऋषि वाक्यम समस्त ऋषि वाक्यम सूक्तम, ऋषि के जो समस्त वाक्य हैं वही सूक्त कहलाते हैं, और वह ऋषि वाक्य जो कि व्यक्ति के किस्मत को बदलने में सक्षम होते हैं। और जो है आप जानते ही हैं, उसी को नाम कह का नाम है आशीर्वाद।
जी।
आशीर्वाद का मतलब होता है विशेष अधिकार देना।
जी।
तो इस प्रकार से यह गुप्त नवरात्र हैं या चाहे उदय नवरात्र हैं, ये ऋषियों की विद्या है।
जी।
लेकिन यह अवश्य है कि ये वाम मार्गी हैं। वाम मार्गी का मतलब होता है कि शास्त्र विधि का उल्लंघन करके उस मार्ग का अनुसरण करना, और जब शास्त्र की मार्ग का अनुसरण ना करके उसका उल्लंघन करेंगे तो निश्चित रूप से वह हानिकारक हो जाता है।
हम्म। जी। जी।
इसलिए यह शास्त्र विधि उत्सृज्य यजन्ते इह देवता नशा सिद्धि मापनोति न सुखम न पराम गतिम। इसलिए इन साधनाओं को विशेष गुरु के संरक्षण में, विद्वान के संरक्षण में बैठ करके ही साधना करनी चाहिए।
जी बिल्कुल।
जी।
आगे बताएंगे कि अष्टमी और नवमी, आज अष्टमी है, कल नवमी है, और ऐसे में गुप्त नवरात्रि में देवी उपासना से कैसे आप फायदा उठा सकते हैं, यानी कि आपने जो भी इच्छा मांगी हुई है वो इच्छा पूरी हो सकती है, लेकिन उपाय है, महा उपाय आपको मिलेंगे। लेकिन उससे पहले एक मेल को हम शामिल कर लेते हैं।
जी।
टेगन पंडित नाम है इनका, काफ़ी अच्छा नाम है टेगन, मैंने पहली बार ही सुना।
जी।
और इनकी डेट ऑफ बर्थ है बीस ग्यारह उन्नीस सौ सत्तर।
बीस ग्यारह उन्नीस सौ सत्तर।
सत्तर रात के नौ बजकर पैंतालीस मिनट। और इनका जो जन्म स्थान है, हम एक बार फिर से कहेंगे आप जितने भी हमारे दर्शक हैं कि आप जब भी हमें मेल करते हैं तो date of birth, time, place ज़रूर भेजिए। लखीसराय इनकी बर्थ प्लेस है, बिहार।
जी।
इनका सवाल है कि अपना व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं प्रिंट मीडिया के क्षेत्र में, क्या ये संभव है? और ऐसे में लाभ हो, इसके लिए उपाय भी बताएं।
जी कंचन, देखिए इनका जो जन्म है ये बहुत मघा नक्षत्र में इनका जन्म हुआ है और इनके नक्षत्र का जो स्वामी है वो केतु है।
जी। जी।
तो यह इनके लिए बहुत आवश्यक है कि यद्यपि तो ये खुद ही जो है इनका नाम टेगन पंडित, जो ला अंतिम शब्द है पंडा बुद्धिर यस्य सः पंडिता, जो बुद्धि में बहुत तेज कुशाग्र होता है उसको पंडित कहते हैं। और चाणक्य लिखते हैं कि आत्मवत सर्वभूतेषु यह पश्यति स पंडिता, जो अपने जैसा ही पूरे संसार को मानता है, किसी का अपमान यदि कोई मेरा अपमान करता है तो मुझे दुख होता है, इसलिए मैं भी किसी का अपमान ना करूं, इस बात को जो समझता है वही पंडित कहलाता है। तो ये बहुत बुद्धिमान व्यक्ति हैं क्योंकि मघा नक्षत्र का जन्म है, लेकिन आशीर्वाद इनको बहुत आवश्यक है क्योंकि ऋषियों की जो आशीर्वाद होते हैं वही भाग्य को बनाते हैं और वही बिगाड़ते हैं। तुलसीदास जी ने एक चौपाई लिखी रामायण में कि ऋषि अगस्त की शाप भवानी, राक्षस भयउ रहा मुनि ज्ञानी। ऋषि अगस्त के श्राप के कारण जो है, श्राप का मतलब होता है कि विशेष अधिकार को छीन लेना, वापस ले लेना। जो विशेष अधिकार प्राप्त थे उनको वापस ले लेना ही श्राप का शब्द का अर्थ होता है। तो इनको चाहिए कि शुक्र और गुरु चूंकि इनके दोनों ही केंद्र में बैठे हुए हैं, इसलिए किसी विद्वान के संरक्षण में रह करके और उनके साथ में कुछ दिन साधना करें, दश महाविद्याओं की साधना करें, देवी दुर्गा की उपासना करें। क्योंकि आप इनकी कुंडली को यदि आप देखते हैं तो अष्टम भाव पर राहु है, द्वितीय भाव पर चंद्रमा के साथ केतु बैठा हुआ है। यह बहुत अच्छा योग नहीं निर्माण, अच्छे योग का निर्माण नहीं कर रहा है, तो इसलिए इनको आशीर्वाद की आवश्यकता है। भगवान शंकर का आशीर्वाद लें, अपने माता पिता का आशीर्वाद लें। आचार्य देवो भव, मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, यह उपनिषद की उद्घोषणा है। तो इनका जो है प्रातःकाल उठ के रघुनाथा, मात पिता गुरु ना वही माथा, आशीर्वाद से इनके सारे काम बनेंगे कंचन।
जी।
तो इनको आवश्यकता है आशीर्वाद की। बुद्धि तो इनके पास में है, लेकिन आशीर्वाद की शक्ति चाहिए, उसकी आवश्यकता है और वो इनको संग्रह करना चाहिए।
हम्म।
जी कंचन।
जी। अब शास्त्री जी ये ज़रूर बताएं, क्योंकि अष्टमी और नवमी है, आज अष्टमी है, आ, लेकिन अष्टमी की विशेषता जैसे कि अभी आप बता ही रहे हैं, देवी उपासना, और अभी आपने देवियों के नाम के हिसाब से समझाया हम सबको, लेकिन पूजा विधि अगर आप बता पाएँ आज के दिन की, अगर संध्या काल की, और साथ ही साथ नियम भी बहुत ज़रूरी होंगे, सावधानियाँ होंगी जिनको आप बता पाएँ जो आज करनी चाहिए और कल के लिए भी।
जी। जी देखिए कंचन, आपको बताऊं कि आज अष्टमी है और भगवती गौरी, यद्यपि मुहूर्त चिंतामणि में तो अष्टमी के जो देवता हैं भगवान शिव हैं और नवमी की भगवती गौरी हैं, दुर्गा है।
जी। जी।
जय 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 गिरिराज किशोरी, जय महेश चित चंद्र चकोरी। भगवती गौरी समस्त शक्तियों के अधिष्ठात्री हैं और गौरी का ही स्वरूप हमारे ऋषियों ने कन्याओं को बतलाया है। तो इसलिए किसी भी प्रकार की परेशानी है, चाहे शारीरिक परेशानी है, देखिए कोई तन दुखी, कोई मन दुखी, कोई चिंता चित्त उदास, थोड़े ज़्यादा सब दुखी, एक सुखी राम के दास। तो इसलिए उन कन्याओं में गौरी का स्वरूप मान करके उनका पूजन करना चाहिए और उन कन्याओं को भोजन की सामग्री और उनके लिए वस्त्र, उनके लिए पढ़ने की सामग्री और दक्षिणा, क्योंकि दक्षिणा के बगैर यज्ञ की पूर्णाहुति नहीं होती है। तो ऐसा इन समस्त वस्तुओं को उन कन्याओं को दे करके और उनको दंडवत प्रणाम करना चाहिए और यह संकल्प करना चाहिए कि अपने आस पड़ोस की जितनी भी कन्याएं हैं स्वयं भी उनको दंडवत प्रणाम करें, आपके जो जवान पुत्र हैं उनसे भी उनको दंडवत प्रणाम करवाना है और उनको यह समझाना है कि तुम्हारे आस पड़ोस की जितनी भी कन्याएं हैं इन कन्याओं के चरणों में ही तुम्हारा स्थान है, इसके अलावा कहीं पर भी दृष्टि नहीं डालनी।
जी।
इसलिए लक्ष्मण जी ने कहा कि अगर जानकी माता के चरणों के आभूषण होते तो मैं इनको पहचान लेता, लेकिन माता के हाथ के और दूसरे शरीर के अंगों के आभूषण है, इसलिए हे प्रभु मैं जानकी के इन आभूषणों को पहचान नहीं सकता।
जी। जी।
तो इसलिए वही लक्ष्मण के सूत्र को अपनाना है, उन कन्याओं के चरणों तक ही अपना स्थान रखना है और इसके अन्यत्र शरीर के किसी अंग पर दृष्टि नहीं डालना। ऐसा सोच करके उनको केवल प्रणाम करना है, उनका आशीर्वाद लेना है।
कन्या पूजन की विधि भी होनी चाहिए?
कन्या पूजन की विधि यही है कि एक दिन पहले कन्याओं को जो है निमंत्रण करना चाहिए और दूसरे दिन उनको भोजन के लिए आमंत्रित करना चाहिए।
जी।
जब वो कन्याएं आएँ अपने घर में, उनके ऊपर पुष्पों की वर्षा करनी चाहिए, उनके चरण धो करके और उसके उपरांत जो है उस उनके चरणों के धोए हुए जल को अपने ऊपर जो है छींटना चाहिए, अपने पूरे घर में उसका छिड़काव करना चाहिए, क्योंकि वह जो कन्याएं हैं देवी गौरी का स्वरूप हैं। अष्ट वर्षा भवेत गौरी, नौ वर्षा तो रोहिणी, दस वर्षा भवेत कन्या। दस वर्ष की कन्याओं के पूजन का जो है विशेष विधान है। आठ वर्ष, नौ वर्ष और दस वर्ष की कन्याओं का पूजन करना चाहिए। दो वर्ष से लेकर के दस वर्ष तक की कन्याओं का पूजन करने से समस्त प्रकार की सिद्धियां, जगदम्बा जहां अवतरी सोपुर वरण की जाए।
जी।
जहां कन्या का जन्म हो गया वहां और किसी किस्मत को लाने की, किसी उपा-, उपासना की क्या आवश्यकता है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। जी।
स्वयं जो है शास्त्रों में लिखा है कि सौ पुत्रों के बराबर एक ही कन्या का महत्व है।
जी।
सौ पुत्रों का पालन करने से जितना पुण्य मिलता है उतना पुण्य एक कन्या के पालन पोषण करके उसको पढ़ा लिखा करके कन्यादान कर दे तो सौ पुत्रों के पुण्य पालन करने का जो पुण्य प्राप्त होता है उतना पुत्र एक ही कन्या के पालन करने से प्राप्त हो जाता है।
हम्म।
तो इसलिए शास्त्र तो कहते हैं कि धन की शुद्धि बिना कन्यादान के नहीं होती, और जो है माता के गर्भ की शुद्धि जब तक कन्या का जन्म नहीं होता तब तक माता का गर्भ शुद्ध नहीं होता और पिता का वंश भी शुद्ध नहीं होता।
जी। जी।
तो इसलिए बहुत महत्व है कन्याओं का। आज वह सुंदर अवसर है, इसका फायदा उठाएं, इसका लाभ उठाएं और अपने जीवन को कृतार्थ करें। जी कन्या।
बिल्कुल। इसके अलावा कल नवमी है तो पूजा जिस तरह से भी आपने बताया कन्या पूजन और विधि अनुसार अगर आप कन्या पूजन करते हैं तो यकीनन देवी शक्तियों का आशीर्वाद हमें मिल जाता है।
हम्म।
लेकिन कन्या पूजन के साथ ही समापन समझें गुप्त नवरात्रियों की।
हाँ, देखिए क्या है कि जो हमने पाठ किया है, नौ दिन तक का जो अनुष्ठान किया है, उसके बाद उसका दशांश हवन करने का विधान है।
हम्म।
तो देवी का जो नवार्ण मंत्र है, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाई विच्चई, यह देवी का जो नवार्ण मंत्र है, इसी मंत्र के द्वारा कम से कम 108 बार आहुतियों को दे करके देवताओं की तृप्ति के लिए हवन करना चाहिए। हवन के उपरांत और अगर स्वयं हवन कर सकते हैं तो ठीक है, अन्यथा किसी कर्मकांड से के विद्वान को बुला करके उनके माध्यम से हवन करना चाहिए। ब्राह्मण कर्मकांडी ब्राह्मण को ही बुलाना चाहिए, क्योंकि ब्राह्मणों सुमुखमासीत बाहु राजन्याकृता, शुक्ल यजुर्वेद भी यही बात कहता है कि ब्राह्मण को बुला करके कर्मकांडी ब्राह्मण से हवन अर्चन पूजन करवा करके और उसके उपरांत कन्या का पूजन करके फिर संकल्प करके और जो आपने नौ दिन तक जो व्रत किया है या नौ दिन तक जो आपने साधना की है उसका समापन करना चाहिए।
जी। हम्म। जी।
तो इस पूरी विधि का पालन करने से, अनुसरण करने से और उस कार्य की सिद्धि हो जाती है। और देवी की कृपा जिसको प्राप्त हो जाए उसे और किसी कृपा की आवश्यकता रह नहीं जाती।
जी।
इसलिए शास्त्रों ने प्रथम स्थान माता का किया है <clears throat> और दूसरा स्थान पिता का बतलाया है।
जी।
<clears throat> यह जी कंचन।
बिल्कुल। जी। तो चलिए अब बारी आ गई महा उपाय की। गुप्त नवरात्रि की अष्टमी नवमी को कैसे और क्या किया जाए ताकि आपके जीवन की तमाम बाधाएं दूर हो जाएं, यानी कि देवी शक्तियों का आप पर आशीर्वाद बना रहे। ज्योतिषीय महा उपाय इसमें कारगर साबित होगा। जी शास्त्री जी।
जी देखिए, यह गुप्त नवरात्र हैं और कन्याओं का पूजन अष्टमी को भी किया जाता है, नवमी को भी किया जाता है। अष्टमी को कन्या पूजन करने से व्रत समाप्त नहीं होता, व्रत नवमी का कन्या पूजन करने के उपरांत ही पारण होता है। तो इसलिए चूंकि अष्टमी गौरी की तिथि है, गौरी का पूजन अष्टमी को किया जाता है, इसलिए हम गौरी का पूजन के स्वरूप में कन्याओं का पूजन करते हैं।
हम्म।
लेकिन व्रत की समाप्ति नवमी को होती है, यह विशेष रूप से ध्यान रखने की आवश्यकता है। कन्याओं के पूजन के लिए जिस प्रकार मैंने आपको बतलाया है कि उन्हें भगवती का ही स्वरूप समझना चाहिए।